मत कर मुझे प्रणाम दूर हो जा मेरी नजरों से पापी कुरुदेव मेरा कसूर कसूर आज तुने गहरा पाप किया है जिसे मेरी आत्मा बहुत दुखी है मेरे विश्वास को ठेज पहुची है और मेरे हिर्दे को घहरा आगात पहुचाया है तुने गुरुदेव मैंने तो ऐसा कोई काम ने किया है आज तुने एक लड़की से मदद ली उसका सपर्श किया जिसकी गंद अभी तक तेरे शरीर से हा रही है आई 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 सब्सक्राइब कंद याजजी वो तो खुद मुझे टकरा गई थी मुझे आपकी सारी याद थी मैंने उसे ढाटा और उसके साथ जाने से मना भी कर जी लेकिन मैंने उसके घर में कफड़ी बदले थे क्योंकि मुझे नहीं मालुम था कि वो उसका घर है जैसे मुझे मुझ इससे दूरी रहना मेरे प्रिये शिष्ये दूरी रहना आप चिंता मत किजिए गुरुदेव आपका मंत्र मेरे रूम रूम में बता है और नरकार है कि विश्व में तुझी की चाहिए सैंडी नाश्ता ले आओ मैं आपके लिए सफेद बकरी का दूद लाई हूँ सैंडी यह आपके लिए ताजी मूली अरे नियम ब्रश्ट सैंडी कहा बार गया तू यह आपके लिए मरहवे बैल की चमड़े की चपल इतने सारे नरके द्वार सेंडी वो तो घर पर नहीं है बाजार में मिले थे कह रहे थे उन्हें सब कुछ दे देना तुम सब यहां से निकल जाओ परना मार मार के भूरता ना दूगा निकला यहां किसी कोई चाहलने चलेगी चलो अब यहां क्या कर रहे हो कि अधार गौरी तुम क्यों रो रहे हो वह जो बाबु है ना जिसने चाय का बागान खरीदा उसने हमें बहुत डाटा क्यों क्यों कि उसके नौकर के कहने पर हम उसकी सेवा करने गये बदले में उसने हमें भला बुरा कहा और हमारे हाथ का चुआ खाने को तयार नहीं वो कहते हैं कि हम अच्छूत है ऐसा अच्छूत कहा तुम लोग अपने अपने घर जाओं मैं अभी उससे दिखा कर आती हूं कि अच्छूत कौन है बड़ा अपने आपको ब्रहमचारी समझता है तुम्हारी हिम्मत कैसे उन्ह लगे रहते हो लगे रहते हो क्योंकि नहीं कि गला सो हम और घाना की कोशिछ है यह और मसूर की डाल की अच्छी होती है कम से कम अपनी उपकात तो जानती है इस ते कहो के अभी इसी वक्त चले जाए शेंडी इंसे कह दो कि वह लड़किया बिचारी इनकी सेवा करने के लिए आई थी और सेवा करने का ये फल देने की तैजीर इनके शहर में होंगी यहा कि यहां मुझे बाहर निकालोगे यह हमारा इलाका है क्या संभे यह तो हमारी महमान नवाजी है कि तुम्हारा इतने दिन निहास किया वरना कॉपका बोरिया बिसतरा बानकर यहां से रवाना कर दिया होता क्या समझे शकुजी आप भार चलिए इनकी तरफ से में माभी प्रफेसर सहाब आपने ठीक ही कहा है और तो ये बात है तो ये बात है हाँ शकूजी दुशन जी के माबाब भी परिशान है इसलिए हम बेजाए तुम फिकर मत करो शेंडी मैंने अगर तुम्हारे दुशन बाबा के दिल से और ये खौफ नहीं निकाला तो मैं भी पहाड की बेटी नहीं क्या समझें क्यों है मुरारी लाँ क्या हाँ है क्यों बेजिए इस बाहर मुझे भूल गया तब आया नहीं हो नहीं तो जानता नहीं क्या कहा तू राजो गाईर को भूल गया वह मीना कहा है तो पिछली बार यहां आया था और तब मैंने ही तो कमरा दिलवाए था तुझे और जब तेरी बीवी आई थी तो उस मीना को ल तुम से यह उम्मीद नहीं थी अरे शुब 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 मुराली नहीं हरे मैं तो दुशंत कुमार हूं दुशंत कुमार महरा दुशंत कुमार नवश्कार सुनो कमाल है कमाल है वैसे राजू गाइड की आदाश बड़ी तेज है वह मुराली लाल भी बिल्कुल तुम्हारी तरह दिखता था तों कहां से आयो और गाइड भाई हम तो बंबाई से हैं और बंबाई का बाबू कोई तो नहीं रखा ना मुझा रख लो पैसे जो अब जाना है क्योंकि चाय का बगान तेखना है तो फिर चलो अभी ले चलते हैं अभी चलाओ लगता है यह कौन से रास्तों से ले जा रहा है रहा हुँ जरा संभल के चलना इन रास्तों पे अक्तर लोग विसल जाया करते हैं बाबू एक बात मुरे समझ में यहां जए लोगा प्रेमी बेमी का पती पत्री एक साथ में मिलका चरह त्योंकि कोक्त है है तो प्यार के असंश्प हो प्यार के कर नहीं है है उसके करना उच्छ को बस देख कर रहा हु इसक को बीच ता अगर मेरी जगा कोई लड़की होती तो क्या तुम मदद ना लेते हैं लड़की हुती तो न अभी जली जल तूफान आने वाला है चलाजा है करे बच गई राजू गाइड जब तक तूफान संता है हम कुछ दर्ट यहीं पना लेते हैं हां हां खैयाल बुरा नहीं है चलो हूँ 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 चलो हूँ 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 दरोजा खुना है अगरा घोल्ड़ा तरजा दिल्ड़ा जलगानि जल्द कैसा खनब का तुफान चल रहा है कोई है अगर भाई घरमे है कोई था यह था चल रही है तो अगर यह था कि इस हम आज कर दो दो हम आज तुम अरे अरे सुनो कहां चाहरे हूं सुनो तो बहुत तेज तूफान है बहार जाना ख़तरनाथ है अंदर आजाओ अंदर आजाओ तूफान थमचाए तो चले जाना क्या बढ़िया खुश्बू आ रही है जितनी खुश्बू आ रही है भूख उतनी बढ़ती जा रही है गरम गरम रोटिया और तड़के वाली दाल है मकान माली करा लाक लाक शुकर है कि तुम लोग तो घर में हो नहीं लेकिन खाने पीने की सारी चीजे घर में छोड़के गये हो वरना कल भूख से मरी हुई तो लाशे मिलती क्या देख रहे हो यह पहाड़ी इलाका है बारिश अब रुखने वाली नहीं लोग खाना खाले मुझे भूख नहीं है श्रीमान जी खाने की कोई जात नहीं होगी लेक्चर मत दो तुमने लड़का बनकर मुझे बेवको बनाया और क्या करती लड़की बनके मिलती तो कैसल चेंगरो पानी पानी इसलिए बनाया इस से हमारी प्यास पुछे हम लो अच्छा बताओ अगर पौधों से फूल ना उखते या फूल उखते लेकिन उनमें खुष्पु नहीं होती तो क्या होता कभी सोचा नहीं और सोचना भी नहीं चाहिए क्योंकि जिसने संसार बनाया उसने हर चीज बहुत सोच समझ कर बनाई है जैसे फूल बने उनकी सुन्दर्ता बनी उससे खुष्पु बनी दिन बना तो रात बनी धूप बना तो च्छाओं बनी आकाश बना तो धर्ती बनी मर्क बना तो औरत बनी अगर उसकी रशना को ठुक राओगे तो उसका अपमान होगा तुमने आला गालिया तुमने पूछ लिया तुमने पूछ लिया मेरा पेट भर गया मेरा पूप बना तुमने दोल्ड़ मेरा तुमने तुमने मेरा तुमने चाह मेरा तुमने पूछ भिया काश सम्ना वापदाना तुमनी अभर को यांगे चिभर अब मुझे देख लो मैं जिससे प्यार करता हूँ अभी तक उसे मालूम तक नहीं है लेकिन मुझे कितना अच्छा लगता है उसके साथ बात ही करना उसके साथ धूमना फिरना उससे बस देखते ही रहना हाँ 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 ऐसा लगता है जैसे जिन्दगी में पहले कमी थी कोई मेरे हाँ हाँ करो चिस नहां पूस्टों तरह बाल अ जा। करो अच्के अटाह。 करो और यह सिर्टाना का लिए मैं जाइ मिल भी कुछें। कि अचान पुछें। कि अच्छें। कि अच्छें। हुआ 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 है हुआ हुआ है